एक मच्छर एक मच्छर आदमी को क्या बना सकता है, आप समझ गए होंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मिथिलेश कुमार, मैं शेयर करने वाला हूँ बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक जो हर किसी का आज नीड हो गया है। एक मच्छर आदमी को आप समझ गए होंगे। प्लीज़ इस वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। गर्मियों में जितना लोग गर्मी से परेशान नहीं होते हैं, उससे ज़्यादा लोग मच्छर से परेशान हो जाते हैं। और लोग इस मच्छर के छुटकारा पाने के लिए तरह तरह के अपना टिप्स आजमाते हैं। टिप्स क्या कह लें, लोग एक ही स्टेप फॉलो करते हैं जो अभी मार्केट में अवेलेबल है, वो है मॉस्किटो रिपेलर, कह लें रिपेलेंट, मतलब कि मॉस्किटो मारने वाली कॉइलें अवेलेबल है मार्केट में, मॉस्किटो मारने वाले लिक्विड अवेलेबल है मार्केट में, जिसे ही लोग यूज करते हैं और वो इजी वे में आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। लेकिन जितना इंटेलिजेंट हम लोग हैं, उससे ज़्यादा इंटेलिजेंट आजकल के मच्छर हैं। होता क्या है कि जब हम लोग उस कॉइल को जलाते हैं और जला करके छोड़ देते हैं, तो वहीं पे मच्छर आजकल के बहुत ज़्यादा समझदार होते हैं, वो कहीं कोने में जा कर के दुबक करके बैठे रहते हैं और वो इंतज़ार करते हैं कि कब कॉइल ख़त्म हो और कब मैं फिर से जा कर के वहीं पे चला जाऊं, उसी को खून चूस लूं जो एक कॉइल जलाया था, जो मुझे मारना चाह रहा है। मतलब हाल इतनी बुरी हो जाती है कि फ्रेंड्स, गर्मी तो हम लोग सह लेते हैं, लेकिन वो मच्छर का अत्याचार सह नहीं पाते हैं, इतनी ज़्यादा हाल बुरा हो जाता है। लेकिन हम यहाँ पे फ्रेंड्स कुछ टिप्स, घरेलू टिप्स बताने जा रहे हैं, जिससे आप नहीं मच्छर परेशान हो जाएगा और आप घरेलू टिप्स अपना करके मच्छर को भगा सकते हैं और मच्छर को मार भी सकते हैं। तो चलिए हम शेयर कर रहे हैं। पहला स्टेप, लहसुन। जी हाँ, लहसुन। आप मतलब कि सुन करके थोड़ा सा आश्चर्य हुए होंगे। अगर आप जानते हैं कि लहसुन से भी मच्छर भाग सकता है और ये आजकल बहुत ही सस्ता है, ज़्यादा महंगा नहीं है। लहसुन से अगर आप जान रहे हैं इसके बारे में कि लहसुन से भी मच्छर भगाया जा सकता है, तो प्लीज़ इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए और इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, जिससे कि उन बेचारों तक ये वीडियो पहुंच सके जो मच्छर से परेशान है। अगर आप भी मेरे जैसे परेशान हैं तो प्लीज़ इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए या इस वीडियो को लाइक करके बताइए फ्रेंड्स मुझे कि आप भी मच्छर से परेशान हैं। लहसुन का रस मच्छर को फुट्टी कौड़ी नहीं सुहाता। मतलब जिस तरह से हम लोग किसी दुश्मन को देखना पसंद नहीं करते हैं, उसी तरह से जैसे हम मच्छर को देखना पसंद नहीं करते हैं, उसी तरह से लहसुन को क्या मच्छर देखना पसंद नहीं करता।
करें क्या, जो आपको हम बता देते हैं कि कुछ लहसुन की कलियां को मसल कर पानी में उबाल लें और उसको उबालने के बाद उसको किसी स्प्रे में, मतलब कह लें कोई स्प्रे बोतल है उसमें डाल करके आप हर कोने में छिड़क दें अपने घर में। फिर देखिए एक मच्छर वहाँ पे नज़र नहीं आएगा और सारे मच्छर भाग जाएगा। करना क्या है, कुछ लहसुन की कलियां लें और उसे एक पान एक कटोरी वटोरी में डाल लें और उसमें पानी डाल लें और उसको अच्छी तरह से खौला लें और खौलाने के बाद किसी स्प्रे बोतल में डाल करके या कह लें कोई बोतल में डाल करके या किसी कपड़ा में ही भिगो करके और उसको हर कोने में, घर के चारों कोने जहाँ जहाँ आपको लगता है मच्छर छिप सकता वहाँ पे डाल दें और डाल के डालने के बाद छोड़ दें, एक मच्छर आपको नहीं मिलेगा। तो ये सबसे आसान टिप्स था मच्छर भगाने का। दूसरा है कि जहाँ पे दूसरा कॉफ़ी, कॉफ़ी अगर मिल जाता तो ज़्यादा बेटर है मच्छर को मारने के लिए। जहाँ पे आपको लग रहा है कि कहीं मच्छर पनप रहा या मच्छर ने अंडे दे रखा, वहाँ पे क्या कर देंगे आप, कॉफ़ी जो पीने वाला कॉफ़ी है उसको थोड़ा सा घोल लें और घोलने के बाद वहाँ पे डाल दें, सारा मच्छर मर जाएगा कॉफ़ी से। तो ये दूसरा फंडा था। तीसरा चलिए बता, पुदीना गांव में तो इजीली में अवेलेबल मिल जाता है, मिल जाता है, हर खेत में मिल जाएगा आपको और शहर में आपको खरीदना पड़ेगा।
पुदीना हैं।
तो अगर आपके पास पुदीना है या पुदीना का रस आप लेना चाहते हैं तो आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा। जो इस वीडियो के नीचे आपको लिंक दे देते हैं उस पर क्लिक करके आप ऑनलाइन भी पुदीना का रस ले सकते हैं और उसको ले लीजिए। उसको क्या करना है, पुदीने को रस को अपने घर में हर जगह छिड़क देना, जहाँ पे भी आपको लगता है कि इंटरेस्ट है, मच्छर को इंटरेस्ट है, क्योंकि ये भी मच्छर को फुट्टी कौड़ी नहीं सुहाता। मच्छर जैसे ही इसका सुगंध लेगा वो भागता हुआ एकदम दूर चला जाएगा। तीसरा फ्रेंड्स है नीम। नीम का तेल, नीम का तेल भी आप परचेज करना चाहते हैं, जिस वीडियो के नीचे लिंक है वहां पे आप क्लिक करके परचेज करिए, चीप एंड बेस्ट में आपको मिल जाएगा। नीम का तेल या तो आप डायरेक्ट पानी में डाल करके इसको लगा सकते हैं, या आप बॉडी लोशन यूज करते हैं तो उसमें थोड़ा सा मिक्स करके आप बॉडी लोशन पे पूरा बॉडी पे लगा लीजिए, जिससे कि आपको मच्छर तंग नहीं करेगा और आप आसानी से सो पाइएगा और जहाँ पे बैठना चाहते हैं बैठ पाइएगा, आपको ये तंग नहीं करेगा। चौथा है जो फ्रेंड्स है लास्ट लास्ट वन है सोयाबीन का तेल। अगर सोयाबीन का तेल आपको इजी वे में मिल जाता है और अवेलेबल है तो उसे आप अपने शरीर पे मालिश कर लीजिए और मालिश करने के बाद इत्मीनान से आप सोइए या जो करना है कीजिए, मच्छर आपको टच तक नहीं करेगा। फ्रेंड्स तो ये कुछ टिप्स था जो मैंने बताया। और अगर आप लेना चाहते हैं, नीम का तेल लेना चाहते हैं, सोयाबीन का तेल लेना चाहते हैं या पुदीना का तेल लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे लिंक है, वो डिस्क्रिप्शन पे जा करके आप कॉन्टेक्ट क्लिक कीजिए और आप मूव होकर के साइट पे परचेज कर लीजिए। तो आज का वीडियो यहीं तक। आए के वीडियो के लिए हमारे चैनल बन रहे हैं। Thanks for watching KARTCLUES dot com. Bye bye friends, take care.